अशोके लोट जी, भारत सिंग सोलंकी जी, अर्जुर मुडवणिया जी, मोहन प्रकाश जी, डॉक्टर सुनेरी जी, नाना पटोले जी, सीजे चावडा जी, कमनी बेन राठोड जी, सूर्या सिंग धाबी जी, गोविन सोलंकी जी, इमान्शु पटेल जी, अर्बिन सोलंकी जी, निशित वियास जी, जेराज सिंग परमार जी, कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब गार्य करता, भाईयों और महनों, प्रेस के हमारे मित्रों, सेवदल, नसूआई, यूद्ग्रेस, महिला कॉंग्रेस के हमारे सब लोग, आप से दिल से बहुत-बहुत स्वागत अब तीन महीने से कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं के गुजरात में दौरे लग रहे हैं सुनाओ का समय गेलोट जी मैं सुलंकी जी मोडवाडिया जी बाकी हमारे सब नेता पूरे गुजरात में भूमे सैम पिट्रोडा जी को हमने अमरीका से बुलाया मिस्ट्री जी है और सैम पिट्रोडा जी ने मैनिफेस्टो तियार किया सो दो सो तो मैंने ही मीटिंग की किसानों से मिला मजदूरों से छोटे दुकानदारों से आशा बेनों से आंगनवारी महिलाओं से टीचर्स डॉक्टर सब से हम मिले और खुल कर बात कि एसी बड़ी मीटिंग में छोटे छोटी मीटिंग में आपने सवाल पूछे मैंने सवाल पूछे और हमने मैनिफेस्टो तियार किया और तीन चार महीने से कॉंग्रेस पार्टी गुजरात के बविश्य कप प्लैन बना रही है हमारे सब नेता इसमें शामिल है किसानों के लिए क्या होगा क्या करा जा सकता है मीटिंग में मेरे सामने एक टीचर बुदूर टीचर रूती है और कहती है राहूल जी महंगाई बढ़ती जा रही है मगर मेरी जो सैलरी है वो वही की वही रुकी हुई आशा बेहने कहती है आंगरमारी महिला ही कहती है कि राहूल जी हमें सही पैसा नहीं मिलता है सोला सोला गंटे काम करते हैं पैसा नहीं मिलता किसानों ने कहा नर्मद अगापानी नहीं पहुँचा हमने मैनिफेस्टों बनाया 21 साल 22 साल नरेंदर मोदी जी और गुजरायत की सरकार नहीं हाराज किया तीन माईने पहले उन्होंने कहा कि चुनाओ हम नर्मदा के पानी पे लड़ेंगे दो तीन दिन के अंदर गुजरायत की किसानों ने उनसे कहा देखिए नर्मदा के पानी पे आप नहीं लड़ सकते हो क्योंकि नर्मदा का पानी हमें तो मिला ही नहीं नर्मदा का पानी तो आप ने टाटा नायनो जैसी फैक्ट्रियों को दिया बीजेपी की गाड़ी राइट टर्ल करती है नेताओं ने का छोड़ो छोड़ो नर्मदा की बात छोड़ो चलो इस बार हम ओपी सी मुद्धे पे चुड़ा हो रहें पूरा का पूरा पिठ्रा समाज खड़ा होता है कहते हैं भही आप क्या बात कर रहे हो बाइस साल से आपने हमें कुछ नहीं दिया बच्चे कॉलिज जाते हैं पूरे के पूरे कॉलिजेज ब्राइबेटाइज कर दिया लाखों रुपे लगते हैं कोई बिबार होता है सारे के सारेございます पाल प्राइबेट कर दिए अक्सरें की झारूरत होती है हजारों रुपए लगते हैं और अपरेशन होता है लाखों रुपए निकाल के देना होता है UbiCase पह आथ कैसे लड़ेंगे पिछोड़त पह ते लड़ेंगे चौकई पूरा गुजुरात कह रहा है विकास पागल हो गया और पीजे भी कहती है 22 साल के विकास के रेकॉर्ड पे हम चुड़ा लड़ेंगे ठीक है अब इच्छा जी को रुपानी जी को कहा गया ऐसे करिए यात्रा निकाल लिए शुरुआत हुई यात्रा की एक दिन हुआ दूसरे दिन जैसे पिक्चर फ्लॉप होती है न वैसे यात्रा फ्लॉप होई द्राम से मेरा कहना है गोरव यात्रा मेरा कहना है इधर से उधर नर्मदास से पिछणों के पीछे पाटिदार विकास इधर उधर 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 दूधर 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 और अंत में तीन चार दिन से मैं बाशन सुन रहा हूं मोदी जी का चाहिना भी बात हो जाएगी अफगानिस्तान पाकिस्तान जम्मू कश्मीर मोदी जी ये गुजुरात का चुना हो रहा है गुजुरात का गुजुरास के मैदान पर उतरिये गुजुरास की बात कीजिए गुजुरास के विकास की बात कीजिए गुजुरास के युवाओं के बविश्री की बात कीजिए वो तो आप करने ही पा रहे हो अच्छा दूसरी बात और भी बसे दार बात पूरे देश पर भाषन देते हैं कहते हैं कॉंग्रेस तो मैंने अठा दिया गाइब हो गई मोदी जी अगर कॉंग्रेस गाइब हो गई तो आपके भाषन का 50% कॉंग्रेस के बाले में क्यों और बाकी जो बचता है नरेंद्र मोदी जी अपनी बात करते हैं कोई प्लान नहीं आपके लिए गुजराद के किसानों के लिए क्या करेंगे कुछ नहीं मज़़ूरों के लिए क्या होगा कुछ नहीं अधियापकाओं के लिए क्या होगा कुछ नहीं बस कॉंग्रेस पाइटी के बारे बोलेंगे और अपने बारे में बोलें क्योंकि हुआ क्या मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या मैं आपको बताता हूँ सचाई ने गुजरात में मोदी जी को और बीजेपी को घेल लिया अभी मोड़वाडिया जी मुझे बात कर रहे थे चुना हुआ है और कह रहे थे कि BJP के कार्यकरताओं ने इनको बताया कि हमारे पास बोलने को कुछ है ही नहीं हम बोलनी पा रहे हैं बने टीमोरलाइज है क्योंकि सच्चाई गुजरात की बाहर आ गे है कॉंग्रेस पार्टी ने 35,000 क्रोड रुप्या मन्रेगा में डाला था करोणों लोगों को फायदा हुआ जितना पैसा हमने मन्रेगा में डाला पुर्य देश में उतना पैसा BJP ने गुजरात की एक फैक्टरी में डाला टाटा नैनो फैक्टरी में डाला वहाँ आपकी जमीन चीनी जिन से जमीन ली उनको कहा इस फैक्टरी में तुबे रोजगार मिलेगा नर्मदा का पानी उस फैक्टरी में गया गुजरात के किसान को रात आठ बजे रात बिजली मिलती है, टाटा नैनो को 24 गंटे, आज की सच्चाई, टाटा नैनो फैक्टरी में से 24 गंटे में दो गाड़ी निकलती है, सिर्फ दो गाड़ी, और टाटा कमपनी नैनो की प्रोडक्शन लाइन को बंद करने जा रही है, यह दो को आपके पीछे सड़क है, यहां आप 10 गंटे खड़े हो जाओ, आपको इस सड़क पे एक नैनो बाड़ी नहीं दिखने वाली है, 33,000 रुपए, एक कमपनी को, दूसरा उधारत, इनके मित्र हैं, 45,000 हेक्टेर जमीन, गुजराद की सरकार ने श्री अधानी को दिया, किस रेट पे दिया, एक रुपए प्रती मीटर, राज्स्तान के चीफ मिनिस्टर बैटे है, रेगिस्तान में आप चले जाएए, एक रुपए प्रती मीटर जमीन आपको नहीं मिल सकती है, पुर्वे अंडुस्तान में मिल सकती है, मगर गुजराद के किसान से जमीन छीन कर पैतालिस हजार हेक्टेर जमीन एक व्यक्ति को दी जा सकती है ठीक है मगर मामला वहाँ नहीं रुकता है तीन महीने के अंदर वोही व्यक्ति उसी जमीन को तीन हजार रुपे प्रती मीटर सरकारी कंपनियों को बेचता है आपसे जमीन जीनी उसको दी एक रुपे पर और उसने वही जमीन सरकार को दी तीन हजार रुपे और फिर कहते हैं बहुत विकाज किया दो धारन दिये मैंने आपको दो धारन दिये लिस्ट है मेरे पास किसी को 33,000 क्रोड रुपे किसी को 5,000 क्रोड रुपे किसी को 2,000 क्रोड रुपे किसका पैसा गुजरात के किसान का पैसा गुजरात के मजदूर का पैसा आपके हस्पतालों का पैसा आपके कॉलिजिस का पैसा 90 प्रतिशत कॉलिज प्राइविटाइज कर दिये सरकारी हस्पताल में आपको डॉक्टर नहीं मिलेगा नर्स नहीं मिलेगी गुजराथ के गरीबों में सामने एक ही रास्ता है दो रास्ते हैं या जेव में से पंद्रा लाग रुपे दो इलाइज के लिए पिछले साल एक लाख तीस हजार करोर रुपे दिल्ली की सरकार ने दस लोगों का माँद किया विजे मालिया लंडन में बैका है नो हजार करोर रुपे का उस पे करजा है रफाइल मामले में जिस उद्योग पती को नरेंद्र मोधी जी ने हवाई जास का पॉंट्राइक दिया उस पे पैंतालिस हजार करोर रुपे का करजा है और जब गुजराग का किसान हाद चोड़कर पधान मंत्री जी के पास जाता है रुपानी जी के पास जाता है जेटली जी के पास जाता है कहता है रुपानी जी जेटली जी आपने एक लाग तीस हजार करोड रुपए इनका माप्या दस लोग है मालिया लंडन में बैटा है नो अजार करजा उसका है नो अजार करोड का मेरा आप ललित मोदी भी मेरा आप दस हजार रुपए करजा माप कीजे तो पार्लमंट हाउस में और उन जेटली जी कहते हैं किसान का कर्जा माफ करना हमारी सरकार का पॉलिसी नहीं है हम नहीं करें लिए किसान में क्या दल्ती किये पंद्रा लाग रुपे का सूप नहीं पहनता है मरसडीज बीम डव्यो में नहीं गूमता है हवाई जहाज प्राइबेट हवाई जहाज में नहीं गूमता है मकर दिन भर अपना पसीना देता है कून देता है पूरे देश को बोजन देता है कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आ रही है सक्तर हजार करोर रुपे यूपिये की सरकार ने हिंदुस्तान के किसानों का माप किया था अब अच्छी तरह सुन लीजिए गुजरात के सब किसान सुन लीजिए आप दस तक गिनना दस दिन एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस दस दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी किसान के करजा माप करने वाली पॉलिसी बना के दिखा गिए मोधी जी ने आप से कहा था सही दाम मिलेगा आपने अभी स्वामी नातन रिपोर्ट की बात की कपाज के लिए मुंपली के लिए सही दाम मिलेगा UPS में 1400 रुपए कपास के लिए मिलते थी मोधी जी ने कहा था 2000 मिलेंगे 1400 कम है और आज आप गुजरास में किसी भी कपास के किसान से पूछ लीजिए वो आपको बता देगा आज उसको 800 रुपए मिलते हैं पहले बहुत प्रश्टाचार की बात होती थी प्रश्टाचार के खिलाव मोधी जी अपने हर भाशन में बोलते थे अब आपने देखा ओगा मोधी जी प्रश्टाचार के बारे में अब नहीं बोलते हैं आठ नुवेंबर पूरे देश को लाइन में खड़ा कर दिया आप से कहा साले दन के खिलाब लड़ाई है पैंक के सामने आप जाके खड़े हो जाओ आप सब खड़े हुए मज़ा आया आपको मज़ा आया मज़ा आपको नहीं आया मज़ा पता है किसको आया जो काले धन वाले बैंक के पीछे वाले दर्वाजे से गुज़ कर एसी कमरे में बैटे थे दो हजार रुपे वाले गुलाबी नोट उनको वहाँ भी आऊंगा वही जा रहा हुँ दो हजार रुपे के दर्वालों ने अपना काला धन सबेद कर दिया मोदी जी ने मदद की उसके बाद जो पैसा हमारी माताओं के पाइस बचा था आधा नोट बंदी में गायब हो गया इस साल नरेंद मोदी जी कहते हैं चलो पूरे देश को शोले पिक्चर दिखाते हैं चलो गरीबों के पास जो बचा है छोटे दुकानदारों के पास जो बचा है सूरत में गुजराद के बाके शेहरों में स्मॉल और मीडियम बिजनिसेस के पास जो बचा है चलो उसे भी छीन लेते हैं बारा बजे रात को गबबर सिंग गबबर सिंग टैक्स उसके पास गबबर के पास पाँच अत्यार होते थे राइफल, पिस्टल, चाबुक, छुरार गबबर सिंग टैक्स, पाँच अलग अलग टैक्स कोई नहीं बच सकता है ये कमाई गबर को दे दो कल मैं चाही के तुकान में गया मालिक से बात हुई मुझे कहता है राहुल जी आप अपने भाशन में एक बात जरूर कहना मोधी जी को रुपानी जी को सुनाई देनी चाहिए मैंने का क्या कहता है कि अगर गबबर सिंग के आने से पहले मुझे सो रुपे मिलते थे गबबर सिंग के आने के बाद मुझे पचास मिलते मेरा आदा पैसा मेरी आदी कमाई गबबर सिंग उठा के ले गया और राहुल जी उसमें मुझे बोला मैं अकेला नहीं हूँ आप गुजरात के किसी भी व्यपारी से किसी भी दुकानदार से किसी भी बिजनस चलाने वाले व्यक्ति से पूछ लो कम से कम 50% का घाटा पड़ा है और मैं नोट बंदी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं सिरफ गबबर सिंग की बात कर रहा हूँ उसके शब कौन देगा जवाब और इस आंदी में तुफान में एक कमपनी चमकती वी उठती है एक कमपनी वो क्या है देखो वो आई वो चल वो आई देखो चमकती वी कमपनी जैशा जादा खा गया पचास हजार रुपे को तीन महीने में असी करोण में बदल दिया जादूगर रिमोट कंट्रोलर वो अमिट शाजी रिमोट कंट्रोल को यू दवाते है रुपानी जी दाएं गूमते हैं उतको यू केचते हैं तो वो दाएं गूमते हैं रिमोट कंट्रोलर गुजरात के अमिट शाज उनके पुत्र को पचास हजार रुपए तीन महीने में असी करोण में बदलना आता है आपको एक कंपनी नहीं मिलेगी गुजरात में जो ये काम कर सकती है और प्रधान मंत्री जी जिन्होंने कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा इसके बारे में वो एक शब नहीं कहते है पैरिस का मामले सुना आपको पैरिस वाला फ्रांस वाला सुना है राफाइल हवाई जान वाला एर फॉर्स वाला मैं बताता हूँ एर फॉर्स ने 136 हवाई जहाज राफाइल नाम कहवाई जहाज खरीदे contract जाना था हिंदुस्तान एरोनाटिकल लिमिटेड को हिंदुस्तान एरोनाटिकल लिमिटेड 70 साल से एर फॉर्स के लिए वाई जहाज बना रही मोदी जी जाते है फ्रांस पैरिस उसी समय उनका उद्योग पती मित्र भी पैरिस में होता है अचानक कॉंट्रेक्ट को बदल दिया जाता है नया कॉंट्रेक्ट त्यार होता है 36 हवाई जहाज खरीदे जाते है H.A.L. से कॉंट्रेक्ट छीन लिया जाता है उद्योग पती मित्रों को दिया जाता है इसने अपनी पूरी जिन्दगी हवाई जहाज नहीं बनाया इसके उपर 45 हजार करोन रुपए का तर्जा है हमने नरेन मोदी जी से तीन सवाल पूछे आसान सवाल मोदी जी पहला सवाल आपके कॉंट्रैक्ट में नए कॉंट्रैक्ट में हवाई जहाज का दाम कम हुआ या जादा नरेन मोदी जी ने जवाब नहीं दिया रक्षा मंत्री का प्रेस कॉंफरंस होता है वो भी जवाब नहीं दे पाई कहती है बाद मैं जवाब दूँगी दूसरा सवाल आपने हिंदुस्तान एरोनाटिकल लिमेटिट से कॉंट्रैक्ट छीन कर उद्योपति मित्र को क्यों दिया उसने जहाज कभी नहीं बनाया 45,000 करोन रुपए का कर्जा है उस पे एचेल सालों से हवाई जास बना रही है क्या कारण है कि आपने एचेल से कॉंट्रैक्ट छीना कोई जवाब नहीं और तीस तरा शायद सबसे ज़रूरी सवाल हर मिलिटरी कॉंट्रैक्ट में चाहे वार्मी का हो, एरफोर्स का हो नेवी का हो खरीदने से पहले कैबिनेट कॉमिटी ओन सेक्यूरिटी से पूछना पड़ता है इजाज़त लेनी पड़ती है मोदी जवाब ने फ्रांस में ये निरने लिया क्या आपने कैबिनेट कॉमिटी और सेक्यूरिटी से इजाज़त ली थी, हाँ या ना कोई जवाब नहीं आया अमिट शाह के बेटे के मामले के बाद और राफाइल हवाई जाहस के मामले के बाद नरेंद्र मोदी जी के भाशनों से भरष्टा चार शब्द गायब हो गया, दिखाई नहीं देता, सुनाई मिझे मगर सचाई से नहीं चुप सकते हैं सचाई ये है कि आपका पूरा का पूरा धन दस-बंदरा लोगों को दिया गया आपके शक्ति का प्रहोग किया गया ज़रैयत के किसानों की शक्ति माता ये बेहनों की शक्ति आपकी जमीन आपकी बिजली आपका पानी सब इन दस पंद्रा मित्रों को दिया गया और आपको जो मिलना था हस्पतालों में डॉक्टर सरकारी स्कूल और कॉलेज़ रोजगार वो आपको नहीं मिला आप देखिए अजीब सा देश है मोधी जी के पास सब कुछ हिंदुस्तान की सरकार यूपी की सरकार, गुजरात की सरकार चतिसगार, जारकन, मध्यप्रदेश, महराश्टरा आईबी इंटेलिजन्स, पुलीस पूरा का पूरा पैसा जो आपको जुनाव में दिखाई दे रहा होगा टीवी पे सरफ मोधी जी दिखाई देते हैं सब कुछ है उनके पास हमारे पास कुछ ने हमारे पास सरक सच्चाई है सच्चाई और ये देश जो है ये सच्चाई का देश है ये देश सच्चाई को पहचानता है, समझता है और हजारों सालों से ये सच्चाई पे चलता है आप देख लेना चाहे कोई कुछ भी कह दे गुजरात में कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जीतने जा रही है इसको आप कोई नहीं रोक सकता है कोई शक्ती नहीं रोक सकती है क्योंकि गुजरात की जंता ने अपना मन बना लिया है ये वो ही जंता है जिसने इस देश को इस देश को छोड़िये जिसने इस दुनिया को महात्मा गांदी और सरदार पटेल जी दिये थे इन दो व्यक्तियों ने अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगा दिया सूपर पावर को हिंदुस्तान से उकाव के फिक दिया और याद रखिए पियार से करोज से नहीं नफरत से नहीं पियार से अंग्रेजों को कहा आप लोग जाइ Manual मोधी जी मेरे बारे में जो भी बोलना चाहते बोल सकते है जो भी गंदी बाते बोलना चाहते है अपने या कहते हैं उनको ट्रोल से जो भी बुलवाना चाहते है जो भी करवाना चाहते मेरे बारे में कुरा सकते है मगर मैं कॉंग्रेस पार्टी का वर्कर हूँ मैं हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री के पद का आदर करता हूँ मेरे मूँ से नरेंद्र मोदी जी के बारे में एक गलत शब नहीं निकलेगा मैं अगर उनके बारे में बात करूँगा मैं अगर उनके बारे में बात करूँगा वो हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री है हिंदुस्तान के नागरिक ले उनको बनाया है मैं अगर उनके बारे में बात करूँगा तो तमीज से बात करूँगा प्यार से बात करूँगा मगर सच्चाई जरूर बोलूँगा खुल के सच्चाई बोलूँगा गुजराथ की सच्चाई आपके सामने रखूँगा हिंदुस्तान की सच्चाई आपके सामने रखूँगा मगर मेरे मूँ से प्रधान मंत्री के बारे में एक गलत शब्द नहीं निकलेगा वो आपके प्रधान मंत्री है गुजरात के प्रधान मंत्री हैं और मेरे भी प्रधान मंत्री है आपने देखे तीर पिछले तीन माईनों में आपको बताता हूँ आपने मुझे इतना प्यार दिया और सिखाया भी आपने सिर्फ प्यार नहीं दिया आपकी बातों को सुनकर मैं सीखा भी हूँ आपने तीन महीने में जो मुझे प्यार दिखाया है उसको मैं जिन्दगी भर नहीं बोलने वाला हूँ क्या कुछ भी हो जाए और आपने जब तक मैं जिन्दा हूँ कही भी हूँ गुजराद के किसी भी व्यक्ती ने गरीब हो अमीर हो कोईबी हो अगर गुजराद ने कहा राहुल इधर आओ ये करो मैं दो मिनट में जहां भी हूँ मैं यहांबा पहुँझ जाओ क्योंकि आपने मुझे अपना बनाया है आप मुझसे गले लगे हो और ये बात मैं पूरी जिंदगे नहीं बोलने वाला हूँ मेरा रिष्टा आपके साथ बन गया बात खतम आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिद